जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है। मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 27 सितंबर और देखेंगे आज के पूरे 16 करंट अफेयर्स क्वेश्चन। तो आप पूरा वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में क्वेश्चन पूछोगे उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ से आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल और साथ ही साथ बहुत सारे नोट्स आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ। लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy learning app play store से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे मेरे द्वारा बनाए गए करंट अफेयर्स की वीडियोस आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। इसके अलावा यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में जो बगल में घंटी है बेल आइकन उसको जरूर ऑन कर लें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में 5 बजे करंट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे दोस्तों। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक करके उत्साह जरूर बढ़ाया करें, मोटिवेट किया करें और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए। टारगेट रखते हैं आज 15,000 लाइक्स का, तो प्लीज़ यदि वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दिए फटाफट। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो लास्ट तक देखिएगा। Barclays Hurun India rich list 2018 में सबसे शीर्ष स्थान पर कौन है? तो दोस्तों Barclays Hurun India rich list में 2018 में सबसे शीर्ष सबसे अमीर व्यक्ति हैं मुकेश अंबानी जी। आपको बता दें कि बार्कलेज हुरून इंडिया ने 2018 के सबसे अमीर भारतीयों की लिस्ट जारी की है और इसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज के जो चेयरमैन हैं मुकेश अंबानी जी लगातार सातवें साल जो तो देश के सबसे अमीर भारतीय की लिस्ट में टॉप पर हैं। 3,71,000 करोड़ रुपए की संपत्ति के साथ मुकेश अंबानी परिवार पहले स्थान पर है। वहीं एसपी हिंदुजा परिवार की कुल संपत्ति 1.59 लाख करोड़ रुपए आंकी गई है और दूसरे स्थान दूसरे सबसे अमीर भारतीय हैं। तो दूसरे नंबर पर है SP Hinduja family, first number पर मुकेश अंबानी। आपको बता दें कुल 1000 करोड़ रुपए की ज़्यादा की वेल्थ इस लिस्ट में 831 लोग शामिल हैं जिनके पास देश की कुल जीडीपी का 25% हिस्सा है। ठीक है, और सबसे अमीर लोगों की लिस्ट में फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर की संख्या भी तेज़ी से बढ़ रही है जो टेक्नोलॉजी की में जुड़े कारोबार में है। और दोस्तों आपको बता दें यहाँ पे जो टॉप 5 नाम है, फर्स्ट नंबर पर मुकेश अंबानी सबसे अमीर, फिर उसके नंबर सेकंड नंबर पर है एसपी हिंदुजा एंड फैमिली, इनकी कंपनी है हिंदुजा। थर्ड नंबर पर है एल एन मित्तल एंड फैमिली, और इनकी कंपनी का नाम है एरसेलर मित्तल। और फोर्थ नंबर पर है अजीम प्रेम जी, कंपनी है विप्रो। इनकी कंपनियां आप याद रखिएगा, कंपनी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। फिफ्थ नंबर पर है दिलीप संघवी जी, इनके कंपनी का नाम है सन फार्मास्यूटिकल। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। वहीं दोस्तों अगर बात करें यहाँ पे महिलाओं की, वुमेन्स की बात की जाए तो बायोकॉन की जो प्रमुख है किरण मजूमदार शॉ महिलाओं की सूची में सबसे ऊपर है, सबसे टॉप पर है और इनकी संपत्ति है 22,700 करोड़ रुपए बताई गई है। और एरिस्टा नेटवर्क्स की जयश्री जो उलाल हैं 9500 करोड़ रुपए की संपत्ति के साथ दूसरे स्थान पर है, सेकंड नंबर पर है। उसके बाद श्रद्धा अग्रवाल, बेम्बू राधा, नीरजा सेठ क्रम से तीसरे, चौथे और पाँचवें स्थान पर है। ठीक है, तो बार्कलेज हुरून इंडिया के रिच लिस्ट 2018 में सबसे शीर्ष स्थान, सबसे टॉप पर सबसे अमीर कौन है? वो हैं मुकेश अंबानी जी, रिलायंस इंडस्ट्रीज के। जबकि सेकंड नंबर पर मैंने आपको बताया एल एन मित्तल एंड फैमिली, उनकी कंपनी एर्सेलर मित्तल। ठीक है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूरे सोलह क्वेश्चन, वीडियो को लास्ट से जरूर देखा क्योंकि आजकल हर एग्जाम में करेन्ट अफेयर्स के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है दोस्तों, उसके अलावा बता दें कि यदि आप रेलवे Group D exam की तैयारी करें तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा रिवीजन के लिए कम टाइम है, उसके लिए Pdf notes तैयार किए गए हैं। लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मात्र तीस रुपये की बुक है, देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा मटेरियल है। अगला question, smart city expo India दो हज़ार अठारह का उद्घाटन किसने किया है? तो दोस्तों स्मार्ट सिटी एक्सपो इंडिया दो हज़ार अठारह का उद्घाटन किया है उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी, यानी ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें कि उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने जयपुर में स्मार्ट सिटी एक्सपो इंडिया दो हज़ार अठारह का उद्घाटन किया है और उन्होंने पानी की कटाई की आवश्यकता पर बल दिया। और उपराष्ट्रपति के अनुसार स्मार्ट विजन, स्मार्ट निष्पादन, स्मार्ट कार्यान्वयन स्मार्ट शहरों को विकसित करने के लिए आवश्यक है और जनता की भागीदारी के बिना कोई भी शहर स्मार्ट नहीं बन सकता है। आपको बता दें कि इन तीन दिनों तीन दिनों के लंबे एक्सपो का उद्देश्य क्या है? नई तकनीकी, शहर नियोजन, क्षमता प्रबंधन, सामाजिक आर्थिक विकास से पहले चुनौती और स्मार्ट सिटी सेक्टर में नेटवर्किंग के विकास को जो है तो चर्चा करना, चर्चा किया गया इसमें। ठीक है, तो ये आपको फैक्ट याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिए, वहाँ पे आपको बहुत सारे नोट्स मैं डेली प्रोवाइड करता हूँ करेन्ट अफेयर्स रिलेटेड। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ आप हमें Instagram पे फॉलो कर लो, वहाँ पे मैं डेली क्विज जो है आयोजित करता हूँ, क्विज डेली आपको एक क्वेश्चन पोस्ट करता हूँ Instagram पे, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप हमने Instagram से Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक की भी आईडी है online study point. Question number third है, संयुक्त राष्ट्र ने नेल्सन मंडेला को शांति का दशक कब से कब तक घोषित किया है? तो संयुक्त राष्ट्र ने नेल्सन मंडेला को शांति का दशक घोषित किया है 2019 से 2028 तक, यानी ऑप्शन ए करेक्ट है। ठीक है, आपको बता दें एक शांतिपूर्ण, समृद्ध, समावेशी और निष्पक्ष दुनिया बनाने के प्रयासों को दोबारा करने के लिए राज्य और सरकार मंत्री सदस्य, आपको बता दें कि 100 प्रमुख प्रतिनिधियों ने नेल्सन मंडेला शांति शिखर सम्मेलन में सर्वसम्मति से राजनीतिक घोषणा को अपनाया। उन्होंने स्वर्गीय दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति और उनके मानवता गुण के लिए सेवा श्रद्धांजलि अर्पित की गई है। और 2019 से 28 तक अवधि को नेल्सन मंडेला दशक के रूप में मनाते हुए घोषणा पत्र में नेल्सन मंडेला को उनकी विनम्रता, क्षमा और करुणा के साथ साथ ही जो तो सलाम किया गया है। ठीक है, और यहाँ पे बात हो रही है नेल्सन मंडेला की, तो नेल्सन मंडेला के बारे में आपको कुछ फैक्ट बता देते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेल्सन मंडेला दक्षिण अफ्रीका के प्रथम अश्वेत भूतपूर्व राष्ट्रपति थे। इनका जन्म कब हुआ था? 18 जुलाई 1918 को। ठीक, 18 जुलाई 1918 को उनका जन्म हुआ था दक्षिण अफ्रीका में।
और इन्होंने जो तो महात्मा गांधी जी को अपना प्रेरणा स्रोत मानते थे, ये आइडल मानते थे महात्मा गांधी जी को। इनकी मृत्यु हो गई थी दोस्तों पाँच दिसंबर 2013 को, ठीक है। आपको बता दें कि प्रतिवर्ष 18 जुलाई को संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा घोषित किया गया नेल्सन मंडेला डे मनाया जाता है, ठीक है। नेल्सन मंडेला दिवस कब मनाया जाता है? 18 जुलाई को, क्योंकि इन्हीं इसी दिन इनका जन्म हुआ था, तो प्रतिवर्ष ये भी याद रखना नेल्सन मंडेला डे, ठीक है। अगर बात करें यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र संघ की, यूएनओ की, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की, तो इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएसए में पूछा जाता है। उसके अलावा स्थापना होती है चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। वर्तमान में जो महासचिव कौन है यूएनओ के? एंटोनियो गुटेरस, जो कि पुर्तगाल से हैं। और आपको बता दें चौबीस अक्टूबर को प्रतिवर्ष यूएनओ डे मनाया जाता है, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है चौबीस अक्टूबर को। तो ये फैक्ट भी याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर एक गवर्नमेंट एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र ने नेल्सन मंडेला को शांति का दशक कब से कब तक घोषित किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 2019 से 2028 तक घोषित किया है, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, किस मंत्रालय ने जन धन दर्शक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वित्त मंत्रालय ने। आपको बता दें फाइनेंशियल सर्विसेज विभाग, वित्त मंत्रालय और राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने संयुक्त रूप से वित्तीय समावेशन पहल के हिस्से के रूप में जन धन दर्शक नामक मोबाइल एप्लीकेशन विकसित किया है, डेवलप किया है। और यह ऐप देश में किसी दिए गए स्थान पर वित्तीय सेवा टच पॉइंट का पता लगाने में आम लोगों के लिए गाइड के रूप में कार्य करेगा। जबकि इस ऐप पर लगभग पाँच लाख से अधिक एफ I touch points, मतलब बैंक शाखा और एटीएम डाकघर जो है तो मैप किए गए हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर बात करें एनआईसी की दोस्तों, एनआईसी की स्थापना हुई थी 1976 में, ठीक है, ये आपको याद रखें। एनआईसी की स्थापना हुई थी 1976 में। एनआईसी के वर्तमान महानिदेशक हैं कौन है? नीता वर्मा, ठीक है, नीता वर्मा जो तो वर्तमान में एनआईसी की महानिदेशक है। तो किस मंत्रालय ने जनधन दर्शक जनधन दर्शक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? वित्त मंत्रालय ने। यहाँ पे बात हो रही वित्त मंत्रालय की, तो वित्त मंत्रालय की स्थापना कब हुई थी? उनतीस अक्टूबर 1946 को। कब हुई थी? उनतीस अक्टूबर 1946, 1946 में स्थापना हुई थी वित्त मंत्रालय की। और वर्तमान में जो वित्त सचिव हैं भारत के वो हैं हसमुख अधिया जी, ठीक है, हसमुख अधिया वर्तमान में फाइनेंस सेक्रेटरी हैं। और वर्तमान में वित्त मंत्री कौन है? अरुण जेटली जी वर्तमान वित्त मंत्री, आप सबको पता है, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखने, रिवीजन करते रहना, एग्जाम में पूछे जाएंगे तो आपको भूलना नहीं है, करेक्ट आंसर लगाना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, केंद्र सरकार द्वारा भारतीय सेना के किस प्रमुख युद्धक टैंक के लिए एक हज़ार इंजन को की खरीद को मंजूरी दी गई है? करेक्ट आंसर है option B, T seventy two. आपको बता दें कि रक्षा अधिग्रहण परिषद यानी डीएसी ने तेईस सौ करोड़ रुपए से अधिक की अनुमानित लागत पर सेना के टी सेवेंटी टू टैंकों में फिट करने के लिए फिट करने के अनुसार इंजन चपलता और टी सेवेंटी टू टैंकों के त्वरण की गतिशीलता को बढ़ाएंगे, जिससे वे युद्ध के मैदान में अधिक बहुमुखी और प्रभावी साबित होंगे।
आपको बता दें प्रौद्योगिकी के बाद स्थानांतरण इन इंजनों में से अधिकांश ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड द्वारा निर्मित किए जाएँगे। इसके अलावा यहाँ पे डीएसी की बात हो रही है तो डीएसी की स्थापना हुई थी 2001 में। डीएसी यानी रक्षा अधिग्रहण परिषद की स्थापना हुई थी 2001 में, ठीक है। और डीएसी की जो वर्तमान अध्यक्ष, डीएसी की जो अध्यक्षता होती है केंद्रीय रक्षा मंत्री होते हैं डीएसी के अध्यक्ष। तो वर्तमान में कौन है? श्रीमती निर्मला सीतारामन जी, ठीक है। और रक्षा सचिव कौन है वर्तमान में? कई बार बता चुका हूँ, संजय मित्रा जी हैं, ठीक है। ये भी याद रखना, संजय मित्रा, ठीक है। तो केंद्र सरकार द्वारा भारतीय सेना के किस प्रमुख युद्धक टैंक के लिए 1000 इंजन खरीदी को मंजूरी दी गई है? टी सेवेंटी टू युद्धक टैंक के लिए 1000 इंजन की खरीद को मंजूरी दे दी गई है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सुप्रीम कोर्ट ने आधार कार्ड की मान्यता संबंधी फैसला सुनाते हुए निम्नलिखित में से किस काम के लिए आधार कार्ड की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। आपको बता दें कि यानी मोबाइल से लिंक, बैंक खाता खुलवाने तो स्कूल में आपको बता दें सुप्रीम कोर्ट के अनुसार सी सुप्रीम कोर्ट के अनुसार सीबीएसई नीट में आधार जरूरी नहीं है। इसके अलावा स्कूल में एडमिशन के लिए भी आधार कार्ड जरूरी नहीं है और आधार को मोबाइल से लिंक करना आवश्यक नहीं है। बैंक खाते से आधार को लिंक करने के फैसले को सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया है, ठीक है। वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है? तो चीफ जस्टिस हैं रंजन गोगोई, इससे पहले थे दीपक मिश्रा जी, ठीक है। अभी इनकी हाल ही में नियुक्ति हुई है, नियुक्त किया गया है, तो ये आपको याद रखना है, दीपक मिश्रा इससे पहले थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारतीय हॉकी की आवाज़ के रूप में प्रसिद्ध किस कमेंटेटर का हाल ही में निधन हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जसदेव सिंह का। आपको बता दें कि भारतीय हॉकी आवाज़ माने जाने वाले प्रसिद्ध कमेंटेटर जसदेव सिंह का लंबी बीमारी के बाद 25 सितंबर 2018 को निधन हो गया, सत्तासी वर्ष के थे, ठीक है। Correct answer Jasdev Singh. Question number eight देख लेते हैं, देश में तेल के दामों में हो रही बढ़ोतरी पर नियंत्रण हेतु कितने राज्यों के लिए समान तेल के दाम रखने का प्रस्ताव रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन इसका सी, पाँच। आपको बता दें दिल्ली समेत पाँच राज्यों की वित्त मंत्रियों की चंडीगढ़ में हुई बैठक में पेट्रोल डीजल के दाम में समानता लाने पर सहमति बनी है। इसके लिए सभी राज्यों ने एक उप कमेटी बनाने का निर्णय किया है। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस भाला फेंक खिलाड़ी को हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, नीरज चोपड़ा को। आपको बता दें कि क्रिकेटर विराट कोहली और world champion weightlifter Mirabai Chanu को राष्ट्रपति ने राजीव गांधी खेल सम्मानित किया और एथलीट नीरज चोपड़ा सहित जो तो 20 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिए गए हैं, ठीक है। 20 खिलाड़ियों को टोटल अर्जुन पुरस्कार इस बार मिला है। और यहाँ पे अर्जुन अवार्ड की बात हो रही तो आपको बता दें कि अर्जुन पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? 1961 में, ठीक है। 1961 में अर्जुन पुरस्कार की स्थापना हुई थी, ठीक है। और आपको बता दें कि विभिन्न खेलों में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तीन वर्षों से विशेष उपलब्धि प्राप्त करने वाले खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार जो तो कांस्य प्रतिमा प्लस प्रशस्ति पत्र प्लस पाँच लाख रुपए और समारोह परिधान प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो अर्जुन पुरस्कार की स्थापना याद रखना खेल से संबंधित है, उन्नीस सौ इकसठ में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, उन्नीस सौ इकसठ में।
तो ये आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दिल्ली में प्रदूषण की समस्या से निपटने के लिए किस मशीन का हाल ही में उद्घाटन किया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी वायु। आपको बता दें दिल्ली में प्रदूषण की समस्या से निपटने के लिए वायु नाम की मशीन का हाल ही में उद्घाटन किया गया है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने 25 सितंबर 2018 को जेवलिन थ्रोवर नीरज चोपड़ा और धावक हिमा दास समेत कुल कितने एथलीटों को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है 20। ठीक है, तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने पच्चीस सितंबर दो हज़ार अठारह को जेवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा और धावक हिमा दास समेत कुल 20 एथलीटों को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया है। और अर्जुन अवार्ड के बारे में मैं आपको बता चुका कि उन्नीस सौ इकसठ में इसकी स्थापना हुई थी। इसके तहत जो है तो अब पाँच लाख रुपए का राशि दी जाती है और प्रशस्ति पत्र और अर्जुन की कांस्य प्रतिमा दी जाती है, समारोह परिधान और प्रदान किया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लेते हैं। भारतीय ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने किस देश की टेक्नोलॉजी स्टार्टअप अपस्ट्रीम कॉमर्स का अधिग्रहण किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इसराइल। आपको बता दें कि भारतीय कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने इसराइल के टेक्नोलॉजी स्टार्टअप अपस्ट्रीम कॉमर्स का अधिग्रहण किया है। फ्लिपकार्ट के जो सीईओ हैं कल्याण कृष्णमूर्ति ने कहा है कि इस अधिग्रहण के साथ कंपनी के पास पूरे एशिया, अमेरिका और इसराइल समेत दुनिया के कुछ प्रमुख इनोवेशन हब में टेक्नोलॉजी और प्रतिभा उपलब्ध होंगी। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इसराइल। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है दोस्तों, पोलैंड में आयोजित तेरहवीं अंतर्राष्ट्रीय साइले साइलेजियन मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत के संदीप कौर ने कितने किलोग्राम भार वर्ग स्पर्धा का स्वर्ण पदक अपने नाम कर लिया, गोल्ड मेडल? ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बावन किलोग्राम। आपको बता दें पोलैंड में आयोजित तेरहवीं अंतर्राष्ट्रीय साइलेजियल मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत की जो है तो संदीप कौर ने बावन किलोग्राम भार वर्ग स्पर्धा का स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया है। पोलैंड की राजधानी क्या है? वार्सा, और प्रेसिडेंट है आंड्रेज डूडा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने 25 सितंबर 2018 को कितने कप्तान, क्रिकेट कप्तान विराट कोहली और किस महिला वेटलिफ्टर को देश के शीर्ष खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न से सम्मानित किया गया है? तो करेक्ट आंसर है दोस्तों इसका ऑप्शन ए मीराबाई चानू। ठीक है, आपको बता दें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 25 सितंबर दो हज़ार अठारह क्रिकेट कप्तान जो है भारतीय टीम के विराट कोहली और महिला वेटलिफ्टर जो है मीराबाई चानू को देश के शीर्ष खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न सम्मानित किया गया। राजीव गांधी खेल रत्न की बात हो रही तो आपको बता दें कि इसकी स्थापना हुई थी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। ठीक है, नाइनटीन नाइन्टी वन टू में स्थापना हुई थी। खेलों में सराहनीय प्रदर्शन हेतु साढ़े सात लाख रुपए का राशि और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। ठीक है, और आपके इसके अलावा आपको दोस्तों बता दें कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना तो बता चुका हूँ उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी। और, और ये मीराबाई चानू जो हैं ये मणिपुर स्टेट से हैं। ठीक है, मणिपुर राज्य से हैं, ये भी आपको याद रखना है। वेट लिफ्टर हैं, भारोत्तोलक हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, किस देश ने L I D F R technology camera sensors और कई रडार से लैस दुनिया की पहली सेल्फ ड्राइविंग ट्रैम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जर्मनी। ठीक है, जर्मनी ने L I D A R technology camera sensor और कई रडार से लैस दुनिया की पहली सेल्फ ड्राइविंग ट्रैम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। और यह ट्रैम इंसानों के मुकाबले अधिक तेज़ी से ट्रैक साइड सिग्नल और संभावित खतरों की पहचान करने में सक्षम है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, किस भारतीय अभिनेता को मुंबई में एक कार्यक्रम के दौरान ताइक्वांडो डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया है? करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी सोनू सूद को। ठीक है, अभिनेता सोनू सूद को मुंबई में कार्यक्रम के दौरान ताइक्वांडो डायरेक्टर की उपाधि से सम्मानित किया गया है। और ताइक्वांडो फेडरेशन ऑफ इंडिया के जो महासचिव प्रभात शर्मा ने उन्हें खेल में योगदान के लिए सम्मान दिया है। ठीक है दोस्तों, तो ये थे आज के current affairs. वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करें। अब देख लेते हैं दोस्तों आज कल का जो उत्तर था, पहला अखिल भारतीय अखिल महिला विदेश मंत्री सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो पहला अखिल महिला विदेश मंत्री सम्मेलन आयोजित किया गया था, किया गया है जापान सॉरी कनाडा में। ठीक है, ऑप्शन ए राइट है, कनाडा में। लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है, world footballer of the year खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा, बहुत कम लोग कमेंट करते हैं, लगभग तीन से चार हज़ार लोग आज कमेंट करेंगे। ठीक है, फटाफट कमेंट करिए, साथ ही साथ पूरी डिटेल के साथ लिखेंगे। जैसे मैं जानकारी आपको पूरे विस्तृत जानकारी देता हूँ, पूरा डिस्क्राइब करता हूँ, ऐसे ही आप भी पूरी जानकारी के साथ लिखेंगे। ठीक है, चलिए आप हमारे Facebook page Instagram को लाइक कर लें, फॉलो कर लें, Online Study Point सर्च करके अपने फेसबुक एप्लीकेशन से, इंस्टाग्राम एप्लीकेशन से, साथ ही इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।